डॉक्टर से लेकर डाइटिशियन तक सबका यही मानना होता है कि अगर आप महँगे वाले अखरोट या बादाम नहीं खा सकते हैं तो बस रोज़ एक चम्मच पीनट बटर खाइए और बीमारियों को दूर भगाइए, क्योंकि इसके फ़ायदे इन ड्राई फ्रूट से कम नहीं होते हैं। पीनट बटर में healthy minerals, vitamin, protein, iron, potassium, fibre काफ़ी अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर की ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। नमस्ते इंडिया, मैं हूँ Shalini and welcome back to Shalini kitchen. Peanut butter बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 150 ग्राम मूंगफली का दाना लिया है, जो लगभग 10 रुपए का है। अब इसे हम धीमी आंच पर 4 से 5 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। इसे लगातार चलाते रहना है। जब दाना अच्छे से रोस्ट हो जाता है तब वो बीच में से फट जाता है। तो ये अच्छे से रोस्ट हो गया है। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद इसे हम अच्छे से मसल मसल के इसका सारा छिलका उतार लेंगे। आप चाहें तो किसी कॉटन के कपड़े में रख के उसको अच्छे से रगड़ दीजिए तो भी छिलका आसानी से निकल जाएगा। हमारे यहाँ तो गांव में जो गेहूं चावल फटकने वाला सूप होता है उसी में रगड़ कर फटक लिया जाता है, जिससे सारा छिलका साफ़ हो जाता है। अब इस दाना को जार में डालना है और अच्छे से पीस लेना है। तो पीसने के लिए मिक्सर को लगातार नहीं चलाना है, इसे रोक रोक के चलाना है। पहले इसका हम पाउडर बनाएंगे, फिर इसका पेस्ट बनाना है। मूंगफली में से तेल निकलने लगेगा, जिससे यह एक स्मूथ पेस्ट बनने लगता है। फिर हम ढक्कन लगा के थोड़ा सा और पीस लेंगे। देखिए कितना क्रीमी लग रहा है ना ये। अब इसमें हम दो चुटकी नमक डालेंगे अच्छे फ्लेवर के लिए और दो टेबल स्पून शहद। शहद की जगह आप चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हेल्दी पीनट बटर बनाने के लिए शहद का ही इस्तेमाल करिएगा। उसके बाद इसमें दो टेबल स्पून घी डालेंगे। घी की जगह आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल या पीनट ऑयल हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो घी डाल के हम फिर इसको थोड़ा सा ग्राइंड करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके का ये टेक्सचर तैयार हो जाएगा। लेकिन हमें अभी एक क्रीमी अच्छा सा पेस्ट बनाना है। इसको पीसने से जार थोड़ा गर्म हो जाता है, तो हो सके जार को थोड़ा ठंडा कर कर के पीसें। तो देखिए ये हमारा फाइनली एकदम creamy glazy shiny peanut butter बन के तैयार हो गया है। अब इसे हम एक एयर टाइट कंटेनर में रख कर स्टोर कर लेंगे। ये पूरा एक महीना तक बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। अगर दाना पहले से ही रोस्ट करके रखा हो तो बस दो मिनट में ये पीनट बटर बन के तैयार हो जाता है, और वो भी एकदम बाज़ार जैसा। मैं तो कहूँगी बाज़ार से भी अच्छा, क्योंकि ये घर का बना एकदम हेल्दी है और एकदम ऑर्गेनिक है। तो आप भी इस तरीके से ये हेल्दी पीनट बटर ज़रूर बनाएं घर पे। ये पीनट बटर वेट लॉस में मदद करने के साथ साथ बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। ये हमारे डाइजेशन, पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाता है और साथ में ब्रेस्ट कैंसर के रिस्क को भी घटाता है। तो इतना फ़ायदेमंद पीनट बटर आप ज़रूर बना के खाइए। इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप इसे रोटी या ब्रेड में लगा के खाइए, स्मूदी, लड्डू, सलाद, दलिया या ओट्स में भी डाल के खा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करें और शालिनी किचन को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा के ऑल पे क्लिक करें, जिससे जब भी मैं न्यू वीडियो लेके आऊँगी तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।